गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? और dear student, welcome again in Hindi class. तो बच्चों, आज हम हिंदी में पाठ दो सच्ची जीत रीड कर रहे हैं। आप भी इसको बुक में रीड करें और बाद में इसके जो शब्दार्थ हैं उनको अपनी नोटबुक में राइट करें। तो अब हम इस पाठ को शुरू करते हैं। ये लेसन जो है आपका, ये दो किसानों की स्टोरी है, जिसमें से एक किसान था जो किसी गाँव में रहता था, उसका नाम था श्याम सिंह। और जो श्याम सिंह था वह बड़ा भयंकर और अभिमानी था। मतलब वह उसकी किसी से नहीं बनती थी, वह हर बात पर दूसरों से लड़ाई करता था और किसी से भी सीधे मुँह बात तक नहीं करता था। वह न तो खुद किसी के घर जाता था और रास्ते में मिलने पर भी किसी को प्रणाम नहीं करता था। तो गाँव के सभी जो किसान थे उसको अहंकारी समझकर उसके साथ बोलते नहीं थे। तो किसी अन्य गाँव से आकर उसी गाँव में एक आत्माराम नामक किसान भी बस गया था। जो आत्माराम था वह बड़ा सीधा और सरल स्वभाव का व्यक्ति था। वह सबसे नम्रता से बात करता था, सबकी सहायता करता था। सभी किसान उसका आदर करते थे और सब कामों में उसकी सलाह भी लेते थे। तो जो गाँव के अन्य किसान थे उन्होंने आत्माराम से कहा कि भाई आत्माराम, तुम श्याम सिंह के घर कभी मत जाना और उससे दूर ही रहना, वह बड़ा झगड़ालू व्यक्ति है। इस पर आत्माराम ने बड़ा हंसकर जवाब दिया कि श्याम सिंह ने यदि मुझसे झगड़ा किया तो मैं तो उसे मार ही डालूँगा। तो दूसरे किसान उसकी इस बात पर हंस पड़े। वे जानते थे कि आत्माराम बड़ा दयालु है, वह किसी को मारना तो दूर किसी से गलत बात भी नहीं कहता। इस बा यह जो बात थी उसकी कि मैं श्याम सिंह को मार डालूँगा, किसी किसान ने श्याम सिंह को जाके कह दी और यह सुनते ही जो श्याम सिंह था वह क्रोध से लाल पीला हो गया। तो उस दिन से वह आत्माराम से किसी न किसी बात को लेकर झगड़ा करने की चेष्टा करने लगा। उसने आत्माराम के खेत में बैल छोड़ दिए तो बैल जो थे वो बहुत सारा खेत चर गए, किंतु आत्माराम ने कुछ नहीं कहा और बैलों को चुपचाप खेत से बाहर हाँक दिया। इसके बाद श्याम सिंह ने आत्माराम के खेत में जाने वाली पानी की नाली ही तोड़ दी, पानी बहने लगा। आत्माराम ने फिर भी चुपचाप आकर नाली बाँध दी। इस प्रकार श्याम सिंह बार बार आत्माराम को हानि पहुंचाता रहा, लेकिन आत्माराम ने एक बार भी उसे झगड़ने का अवसर नहीं दिया। तो एक बार आत्माराम के यहाँ उसके संबंधी ने लखनऊ से मीठे मीठे खरबूजे भेजे। आत्माराम ने सभी किसानों के घर एक एक खरबूजा भेज दिया, लेकिन श्याम सिंह ने उसका खरबूजा यह कहकर लौटा दिया कि मैं भीख मंगा नहीं हूँ, मैं दूसरों का दिया हुआ दान कभी नहीं लेता। तो वर्षा ऋतु में श्याम सिंह एक गाड़ी अनाज भरकर दूसरे गाँव से आ रहा था। तो रास्ते में दोनों गाँव के बीच में एक नाला पड़ता था, नाले में बहुत सारा कीचड़ था। तो उस कीचड़ में श्याम सिंह की जो गाड़ी थी वो फंस गई और श्याम सिंह के बैल इतने दुबले थे कि वो उस गाड़ी को कीचड़ से बाहर नहीं निकाल सके। जब गाँव में इस बात की खबर पहुँची तो सब लोग बोले कि श्याम सिंह बड़ा दुष्ट व्यक्ति है, उसे रात भर नाले में ही पड़ा रहने दो। यह सब सुनने के पश्चात आत्माराम ने अपने बैल पकड़े और नाले की ओर चल दिया। लोगों ने उसे रोका और कहा, आत्माराम, श्याम सिंह ने तुम्हें हानि पहुंचाई है, तुम तो कहते थे कि वह लड़ेगा तो मैं उसे मार डालूँगा, फिर आज तुम उसकी मदद करने क्यों जा रहे हो? तो इसका भी जो आत्माराम था उसने बड़ा सुंदर जवाब दिया और बोला कि आज तो मैं उसे सचमुच ही मार डालूँगा, तुम लोग सवेरे उसे देखना। तो जब श्याम सिंह ने आत्माराम को बैल लेकर आते देखा तो वह गर्व से बोला, तुम अपने बैल लेकर लौट जाओ, मुझे किसी की मदद नहीं चाहिए। आत्माराम ने कहा कि तुम्हारे मन में आए तो मुझे बुरा भला जो भी मन में आए वो कहो, मन में आए तो मुझे मारो, लेकिन इस समय तुम संकट में हो, तुम्हारी गाड़ी फंसी हुई है और रात होने वाली है, इस समय मैं तुम्हारी बात नहीं मान सकता। तो यह कहकर आत्माराम जो था उसने बैलों को खोलकर, जो श्याम सिंह के बैल दुबले थे उनको खोला और उनकी जगह अपने जो बलवान बैल थे उनको गाड़ी में जोड़ दिया। उसके बलवान बैलों ने गाड़ी को खींचकर नाले से बाहर कर दिया। श्याम सिंह अपनी गाड़ी लेकर घर आ गया और उसका दुष्ट स्वभाव उसी दिन से बदल गया। वह कहता था, आखिर आत्माराम ने अपने उपकार के द्वारा मुझे मार ही दिया, मेरा अहंकार चूर चूर कर दिया। अब वह सबसे नम्रता और प्रेम का व्यवहार करने लगा। बुराई को भलाई से ही जीता जा सकता है। आत्माराम ने सच्ची जीत पाई। तो बेटा यहाँ संकलित द्वारा लिखी हुई यह कहानी है और इससे हमें सीख मिलती है कि अगर कोई हमारे साथ अच्छा व्यवहार करता है तो हमें उससे भी ज़्यादा अच्छा व्यवहार करना चाहिए, लेकिन अगर कोई बुरा व्यवहार भी करता है तो उसके बदले हमें उससे बुरा नहीं बल्कि अच्छा व्यवहार करना चाहिए, क्योंकि अच्छाई के द्वारा ही हम बुराई को हरा सकते हैं और किसी के जो मन में गलत भावना है उसको बदल सकते हैं। तो बेटा इस कहानी को आप पढ़ें और इसके जो ये शब्दार्थ हैं इनको अपनी कॉपी में लिखें। Thank you and have a nice day.